नमस्कार, आप देख रहे हैं Newschakra, मैं अभिसार शर्मा। वो नहीं चाहते कि तू खबर की तह तक पहुँच, क्योंकि खबरों की इन्हीं गहराइयों में छिपा है राजनीति का असली खेल। Newschakra, खबर की गहराइयों को टटोलता। आज राहुल गांधी कह रहे हैं कि राव कोचिंग इंस्टीट्यूट के बेसमेंट में जिन तीन छात्रों की मौत हुई है, सिस्टम ने उन्हें मारा है। राहुल गांधी ने क्या सवाल उठाए कुछ देर बाद, मगर एक बार फिर इन चेहरों को देखिए। नेविन, श्रेया और तान्या, इन तीनों की मौत हो गई एक बेसमेंट में पानी भर जाने से। और यह कहां हो रहा है दोस्तों? राजधानी दिल्ली में। जी हां, सिस्टम ने इन्हें मारा है। वो सिस्टम जिसे बनाया है LG शासित दिल्ली ने, वो सिस्टम जिसे बनाया है अरविंद केजरीवाल की सरकार, एमसीडी और दिल्ली के सात सांसद। इन सब की कोई जवाबदेही नहीं है। सब एक दूसरे पर ठीकरा फोड़ रहे हैं। कल ही मैंने शो किया था जिसमें मैंने अरविंद केजरीवाल के दिल्ली मॉडल और एमसीडी को कटघरे में रखा था। मगर आज मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं दोस्तों, क्या भारतीय जनता पार्टी की कोई जवाबदेही नहीं है? क्या दिल्ली के LG विनय सक्सेना की कोई जवाबदेही नहीं है? याद कीजिएगा, सुप्रीम कोर्ट एक आदेश जारी करता है कि जो तमाम नौकरशाह हैं, तमाम जो अधिकारी हैं, वो अरविंद केजरीवाल को रिपोर्ट करेंगे। मगर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी क्या करते हैं? एक अध्यादेश लाते हैं और सुप्रीम कोर्ट के आदेश को ही पलट देते हैं। यानी कि अरविंद केजरीवाल के अपने अधिकारी उन्हें रिपोर्ट नहीं करेंगे। आम आदमी पार्टी आज भारतीय जनता पार्टी और उसके नौकरशाहों को एक्सपोज कर रही है। सौरभ भारद्वाज ने एक सनसनीखेज वीडियो पेश किया है जिसकी चर्चा कुछ देर बाद करूंगा, मगर सबसे पहले छात्रों का दर्द। आज छात्र LG से कह रहे हैं कि कहां है एमसीडी कमिश्नर जिसे आपने नियुक्त किया था, लाइए उसे। सुनिए क्या कह रहे हैं छात्र।
सर, जब तक एमसीडी कमिश्नर नहीं आएगा हम नहीं हटेंगे। और कोई बात नहीं है। आप सर, सर, एक आपको हमारे ऊपर लाठी चलाने की जरूरत नहीं है, बोलने की जरूरत नहीं। आप एमसीडी कमिश्नर को बुला दीजिए, हम यहाँ से हट जाएंगे।
आज यहाँ मार खाएंगे, कल पटना में भी स्टूडेंट खड़े हो जाएंगे। कितना मारोगे? पूरा इंडिया खड़ा हो जाएगा।
सर, आप हम चले जाएंगे।
सिक्सटी फाइव परसेंट तो यूपी है, हमारे साथ तो गलत नहीं सर, आपका बच्चा भी पढ़ रहा होगा सर, आपका बच्चा पढ़ाई कर रहा होगा सर, क्या करें सर?
उसके बाद भी अगर आप हमारे
जाँच करेंगे करने दो नहीं रहेंगे।
पंद्रह घंटे हो गए हैं।
छात्रों के चेहरे पर आप दर्द देख सकते हैं, कसक देख सकते हैं। आज वो एक ऐसी लड़ाई लड़ रहे हैं जिसकी कोई जवाबदेही नहीं है। वो जानते हैं कि यह बहुत ही अंधेरा सा कुआँ है, एक लंबी टनल है, एक ऐसी टनल, एक ऐसी अंधियारी टनल जिसके अंत में कोई रोशनी नहीं है। इसीलिए आज वो इंसाफ के लिए संघर्ष कर रहे हैं। ये नारे सत्ताधीशों के लिए, सत्ता पर बैठे हुए ताकतवर लोगों के लिए कोई मायने नहीं रखते। सुनिए वो किस तरह से नारे लगा रहे हैं। आज राहुल गांधी इन छात्रों की आवाज में आवाज मिला रहे हैं। राहुल गांधी ने क्या बयान दिया आपकी स्क्रीन पर। दिल्ली के एक बिल्डिंग के बेसमेंट में पानी भर जाने के कारण प्रतियोगी छात्रों की मृत्यु बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण है। कुछ दिनों पहले बारिश के दौरान बिजली का करंट लगने से एक छात्र की मौत हुई थी। सभी शोकाकुल परिजनों को अपनी भावपूर्ण संवेदनाएँ व्यक्त करता हूँ। इंफ्रास्ट्रक्चर का यह कोलैप्स सिस्टम की संयुक्त असफलता है। असुरक्षित निर्माण, लचर टाउन प्लानिंग और हर स्तर पर संस्थाओं की गैर जवाबदेही की कीमत आम नागरिक अपनी जीवन गंवाकर चुका रहा है। राहुल आगे कहते हैं, सुरक्षित और सुविधाजनक जीवन हर नागरिक का अधिकार और सरकारों का दायित्व है। जाहिर सी बात है कि राहुल गांधी यहाँ पर सीधा प्रहार अरविंद केजरीवाल सरकार पर नहीं कर रहे, आम आदमी पार्टी सरकार पर नहीं कर रहे, मगर ये इसे सिस्टम की संयुक्त नाकामी मान रहे हैं। आज की तारीख में छात्र प्रदर्शन कर रहे हैं, मगर मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूँ, क्या दिल्ली के LG की कोई जवाबदेही नहीं है? क्या केंद्र की भाजपा सरकार की कोई जवाबदेही नहीं है? मैं एक बात स्पष्ट कर दूँ, इसी मंच पर मैंने एमसीडी को कटघरे में रखा था, केजरीवाल के दिल्ली मॉडल को कटघरे में रखा था। दिल्ली के मंत्री सौरभ भारद्वाज ने एक वीडियो पेश किया है और इस वीडियो में वो तमाम नौकरशाहों से बात कर रहे हैं। वो कह रहे हैं कि भाई एक जगह के नाली को साफ करना है, आप मेरे साथ चलिए, आप ऐसा क्यों नहीं कर रहे हैं? नौकरशाह उनकी बात नहीं सुन रहे हैं। सौरभ भारद्वाज ने क्या कहा अपने ट्वीट में कुछ देर बाद, मगर ये वीडियो देखिए दोस्तों, करीब ढाई मिनट का वीडियो है और देखिए एक राज्य का मंत्री गिड़गिड़ा रहा है मगर नौकरशाह उनकी बात नहीं सुन रहे हैं। यह पुराना वीडियो है मगर यह वीडियो बहुत कुछ कहता है। मैं फिर से आपको याद दिलाना चाहूँगा, सुप्रीम कोर्ट एक आदेश देता है। वो आदेश यह कहता है कि आज से तमाम जो अधिकारी हैं, ऑफिशियल्स हैं, वो अरविंद केजरीवाल की सरकार को रिपोर्ट करेंगे, मगर मोदी सरकार उसे पलट देती है।
अब बताइए, अगर नालियाँ साफ नहीं हो रही हैं, अगर नौकरशाह बात नहीं सुन रहे हैं, तो ज़िम्मेदारी किसकी है? सौरभ भारद्वाज ने जो वीडियो पेश किया है, आइए देखते हैं।
और Anbarasu ji, this is not first time. Last year मैंने पेन ड्राइव के अंदर वीडियो बना के डाला है और उसमें उस पेन ड्राइव में मैं भी हूँ, मैं ही इंटरव्यू ले रहा हूँ दुकानदारों से कि भाई ये हुआ, बोला नहीं हुआ, बिल्कुल नहीं हुआ, और nothing was done. And I send this complaint to you directly, you didn't even respond to it.
I'll, I'll get back to sir. I'll
नहीं, you will get back to me, but एक साल हो गया, आपको दिखा तो दिया, वीडियो दिखा दिया, लोगों के घर में पानी चल गया। आप चलो मेरे साथ, लोग, लोग खुद ही बताएँगे। If you, if you have time तो आज शाम को आप चलिए, अपने इनको इंजीनियर्स वगैरह को बुलाइए। मतलब साफ साफ हो जाना चाहिए ना, ये नहीं होना चाहिए कि कल परसों आप बोले नहीं काम हुआ था वो गलत हो गया। Let's go today.
We'll get each input verified personally, sir.
हाँ आज चले रविदास, चलना चाहेंगे रविदास मार्ग, इवनिंग में चलते हैं पाँच बजे के करीब, at least six o'clock,
Evening there is a meeting, sir, again.
Seven o'clock चल लीजिए।
There is a meeting, sir, today about, again, sir, after this there is another meeting which we have to sit together, get all the feedback and uh, prepare for.
तो कितने बजे बताइए, कब फ्री हैं आप, तब चल लेंगे। हम तो आपके लिए समय निकाल ही लेंगे।
We will discuss it after the meeting, sir.
अरे टाइम तो बता दीजिए।
We will finish all the agenda and then we will discuss it.
अरे आप टाइम तो बताइए कितने बजे चलेंगे?
Some, some time to react, sir. We will discuss it at the end of the meeting.
हैं?
I am not saying, sir. We will finish the agenda of the meeting and discuss it.
<laughs>
While I
ये this is the agenda, this is the actual agenda कि desilting has not happened on ground and government is paying the contractors.
give me some time.
Why should we pay?
Anybody is found at fault, sir, we will take severe action.
Why is there a if? There should be not if ना। आप अभी भी इफ बोल रहे हैं, आप चलिए वहाँ पे वेरीफाई कीजिए, खत्म करिए इस चीज को। एक अफसर पे आप कार्रवाई करेंगे तो कम से कम मैसेज तो जाएगा अगले साल के लिए डिसिल्टिंग के लिए, वरना कुछ जाता ही नहीं है। अब minister of UD writing to a PWD secretary कि उसके यहाँ डिसिल्टिंग नहीं हुई, वीडियो बना के दे रहा है, पीडब्ल्यूडी सेक्रेटरी ने रिप्लाई नहीं किया उसका। क्या होगा इस देश में, क्या होगा दिल्ली में, आप बताइए। आप, आपसे मैं पूछ रहा हूं, अब मिनिस्टर is asking you कि आपके पास पूरे दिन में समय है, तो आप बोल रहे हैं मैं बताऊँगा, मैं बताऊँगा। अरे यार मंत्री के पास भी तो सौ काम है, मैं आपके लिए फ्री हूं, आप बताइए कब चलेंगे।
Sir, my, my humble request to you, sir.
नहीं, my humble request also, we want a solution to this.
My humble request to you, sir, let us, we will discuss, I am saying, sir, we will discuss it at the end of the meeting. If you feel that this is the most important issue, you are free, you are free to discuss it.
ठीक है, बताइए पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर, आप बताइए भाई, आपके सेक्रेटरी साहब तो कह रहे हैं if I feel this is the most important issue then we will discuss. आप बता दीजिए if it is an important issue और नॉट.
आज सौरभ भारद्वाज कुछ सवाल उठा रहे हैं। उन्होंने दो वीडियोस पेश किए दोस्तों, एक आठ मिनट का लंबा वीडियो है और एक ढाई मिनट का वीडियो है जो मैं आपको दिखा चुका हूँ। सौरभ भारद्वाज क्या कह रहे हैं आपके स्क्रीन पर।
दिल्ली का सच, सभी कह रहे हैं कि दिल्ली में ड्रेन और सीवर से गाद निकालने का काम ठीक से नहीं किया गया, इसके चलते पूरी दिल्ली में जल भराव हुआ। उसी जल भराव के चलते दिल्ली में करंट लगने से कई जानें गईं। कोचिंग इंस्टीट्यूट की लापरवाही तो है, मगर दिल्ली के लोगों के खिलाफ एक बड़ा षड्यंत्र किया गया है। हालाँकि विभाग मेरा नहीं है, मगर सवाल से मंत्री भी सहमत थे। इन अफसरों का ना सरकार ट्रांसफर कर सकती है, ना कार्रवाई कर सकती है। कार्रवाई सिर्फ LG साहब कर सकते हैं। आगे सौरभ भारद्वाज क्या कहते हैं आपके स्क्रीन पर। एक मंत्री डीसिल्टिंग में हुए भ्रष्टाचार के सबूत देता है, शिकायत करता है, मगर एक साल तक पीडब्ल्यूडी सेक्रेटरी अनब रासू आईएएस कार्रवाई नहीं करते। अगले साल फिर सबूत देते हैं, मगर वो मौके पर दौरा करने को तैयार नहीं। मुख्य सचिव नरेश कुमार आईएएस, जो चीफ विजिलेंस ऑफिसर हैं, कोई कार्रवाई नहीं की। मीटिंग 28 जून 2024 की है। कार्रवाई करना LG साहब के हाथ में है। आपने अभी अभी वो वीडियो देखा दोस्तों जो सौरभ भारद्वाज ने पेश किया है। भाजपा ने इस पर करारा हमला किया है। वो इसे सौरभ भारद्वाज की बेशर्मी बता रहे हैं, मगर सीधा सा सवाल, इस वीडियो में दूध का दूध और पानी का पानी हो गया। क्या LG साहब की कोई जवाबदेही है? उन्हें आपने दिल्ली का बॉस बना दिया। वो व्यक्ति जिसे दिल्ली की जनता ने नहीं चुना, तो स्वाभाविक सी बात है यहाँ सवाल होगा। भारतीय जनता पार्टी इसे बेशर्मी बताते रहे, मगर सीधा सा सवाल बताइए, जब सुप्रीम कोर्ट ने आदेश जारी किया था कि आज से अधिकारी जो हैं वो अरविंद केजरीवाल को रिपोर्ट करेंगे, तो मोदी सरकार ने 2024 से पहले इसे पलट क्यों दिया था? भाजपा क्या कह रही है मैं आपको पढ़ के सुनाना चाहता हूँ। भाजपा ने अपने गालीबाज अंदाज में क्या कहा है आपके स्क्रीन पर। आज बेशर्मी की सभी पराकाष्ठा पार कर दिया तुम निकम्मों ने। एक तरफ तुम्हारे पीडब्ल्यूडी विभाग और एमसीडी के निकम्मेपन की वजह से बच्चों की दर्दनाक मौत हो गई और तुम सभी फिर से लग गए इल्जाम दूसरों पर डालकर अपनी नाकामी छिपाने में। आपने खुद मान लिया कि आपके सभी मंत्री एसी कमरों में बैठकर अधिकारियों के साथ सिर्फ चिट्ठी चिट्ठी खेलते हैं। समय रहते नालों और सीवर के सफाई के काम को क्यों नहीं किया गया? मौके पर क्यों नहीं गए? आप लोग तो आम आदमी बनकर सत्ता में आए थे, मगर जमीन पर काम करने के बजाय प्रेस कॉन्फ्रेंस वाली सरकार बनकर रह गए। इसके जवाब में दोस्तों सौरभ भारद्वाज ने ये तस्वीरें पेश की हैं। सौरभ कह रहे हैं कि भाजपा का यह दावा गलत है। देखिए, मैं जमीन पर गया था, मैंने मुआयना किया था, मैं लगातार लोगों से मिल रहा था और जमीन से उन्होंने एक वीडियो भी पेश किया है। देखिए।
अब बताइए, भाजपा झूठ बोल रही है या आम आदमी पार्टी झूठ बोल रही है? सबसे बड़ा सवाल दोस्तों, भाजपा की कोई जवाबदेही नहीं है, LG की कोई जवाबदेही नहीं है। लगातार तीन बार दिल्ली ने भाजपा के सात सांसदों को लोकसभा में भेजा, कोई जवाबदेही नहीं है। मेरे कुछ सवाल अरविंद केजरीवाल के दिल्ली मॉडल से भी हैं, वो कुछ देर बाद, मगर इस खबर पर गौर कीजिएगा दोस्तों। जम्मू कश्मीर के मछल एनकाउंटर में पाँच भारतीय सैनिकों को चोटें आई हैं, जिसमें एक मेजर रैंक के हैं। याद कीजिएगा दोस्तों, पिछले कुछ अरसे से लगातार जम्मू कश्मीर में भारतीय सैनिकों पर हमले हो रहे हैं। यहाँ पर किसी की मौत नहीं हुई है, गंभीर चोटें आई हैं। आपको पता है ना कि भारत के एक एनएसए हैं, नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर, राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार, और उनका नाम आपको याद है कि नहीं? अजीत डोभाल। बड़ा प्रश्न, इनकी जवाबदेही तय की जाएगी। इनका काम यही है कि ऐसे एनकाउंटर्स पर लगाम लगाया जाए, मगर कुछ अरसे से लगातार हमारे सैनिक शहीद हो रहे हैं। मैं जानता हूँ इसका दिल्ली से कोई लेना देना नहीं है। यह मुद्दा मैं आपके सामने सिर्फ इसलिए उठा रहा हूँ कि भारतीय जनता पार्टी की कभी कोई जवाबदेही तय नहीं की जाती है, और मैं आपसे सवाल पूछना चाहता हूँ, क्यों आखिर BJP की जवाबदेही क्यों नहीं तय की जाती? कभी उनके सांसद जवाबदेह नहीं होते हैं, कभी दिल्ली का LG जवाबदेह नहीं होता है। कश्मीर के अंदर जो लगातार हमले हो रहे हैं, मनोज सिन्हा से इस्तीफा क्यों नहीं दिया जाता? क्योंकि वो वहाँ के गवर्नर हैं। तो ये सवाल किए जाएँगे ना, क्या एनएसए की कोई जवाबदेही नहीं है? क्या गृह मंत्री अमित शाह की कोई जवाबदेही नहीं है? क्या रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह की कोई जवाबदेही नहीं है? बताइए। सबसे बड़ी बात दोस्तों, हर बार भाजपा इस तरह से बच जाती है। भारतीय जनता पार्टी अध्यादेश के जरिए सुप्रीम कोर्ट के फैसलों को पलट देती है और फिर रुदाली करती है कि देखिए आम आदमी पार्टी ये कर रही है। मगर हाँ, कल मैंने कटघरे में रखा था अरविंद केजरीवाल के दिल्ली मॉडल को। दोस्तों, आम आदमी पार्टी से जुड़ी हुई थी स्वाति मालीवाल, जो अब पार्टी की तरफ से राज्यसभा में सांसद हैं, मगर अब पार्टी से उनका मोहभंग हो गया है। ये कहा जाए पार्टी का भी उनसे मोहभंग हो गया है। वो एमसीडी की जो प्रमुख हैं शैली ओबेरॉय का एक बयान पेश कर रही हैं 19 जून का। शैली ओबेरॉय कह रही हैं कि मानसून में दिल्ली वाले जो हैं वो बारिश का लुत्फ उठाएँगे।
सुनिए, शैली ओबेरॉय ने 19 जून को क्या कहा था।
और साथ ही दिल्ली की जनता को आश्वासन देना चाहूँगी कि इस बार दिल्ली की जनता मानसून एंजॉय करेगी और किसी भी तरह की जो परेशानी और कठिन स्थिति हम कम से कम लाने की कोशिश करेंगे और हर वो सुविधा मिलेगी, हर किसी इशू का जो हम resolve as soon as possible करने की कोशिश करेंगे।
यहां पर स्वाति मालीवाल कह रहे हैं कि ये लोग सिर्फ प्रेस कॉन्फ्रेंस प्रेस कॉन्फ्रेंस खेल रहे हैं, यानी इनकी भी वही जुबान है जो भाजपा की है। मगर आज मैं शैली ओबेरॉय से सवाल पूछना चाहता हूं, आप ही ने वादा किया था ना कि दिल्ली की जनता मानसून का लुत्फ उठाएगी। अब तीन मौतें हो गई हैं। श्रेया उत्तर प्रदेश से आती हैं, एक गरीब परिवार से आती हैं, उनके परिवार में मातम छाया हुआ है, जैसा कि ये तस्वीरें बता रही हैं। ये मौत किसकी जवाबदेही है बताइए? मैं बार बार कह रहा हूं, ये एक हत्या है। पुलिस ने कुछ गिरफ्तारी की है, मगर उससे क्या? वो जो तीन मौतें हो गई हैं, उन परिवारों को कौन सांत्वना पहुंचाएगा? उन परिवारों का दर्द कौन कम करेगा? शैली ओबेरॉय अब क्या बयान दे रही है, इस पर गौर कीजिएगा दोस्तों। चार तस्वीरें उन्होंने पेश की हैं, देखिए, और इन तस्वीरों के बाद उन्होंने एक बयान दिया है। कल की दुखद घटना के बाद राजेंद्र नगर में जितने भी कोचिंग सेंटर जो बेसमेंट में रूल वायोलेशन कर रहे थे, उन पर एमसीडी ने सीलिंग की प्रक्रिया शुरू कर दी है। जरूरत पड़ने पर पूरी दिल्ली में इस मुहिम को चलाया जाएगा। अब क्या फायदा शैली जी, अब जाकर आप सील कर रहे हैं। बड़ा प्रश्न, और यह प्रश्न मैंने कल उठाया था कि बेसमेंट में राव आईएएस कोचिंग इंस्टीट्यूट को वो लाइब्रेरी बनाने की अनुमति किसने दी? सबसे बड़ी बात, छात्र फंसे हुए थे और दो ढाई घंटे बाद उनका रेस्क्यू होता है, पुलिस इतनी देर से पहुंचती है। ये तमाम सवालात हैं ना। सोशल मीडिया पर दोस्तों एक बयान वायरल हो रहा है। एक छात्र जो यहां पढ़ रहा था, उसने आज से कुछ दिनों पहले शिकायत की थी कि यहां पर एक बहुत बड़ी दुर्घटना हो सकती है। मैं चाहता हूं कि ये जो संदेश वायरल हो रहा है उसकी जांच हो कि वो सही है या गलत है, मगर चूंकि वो वायरल हो रहा है वो मैं आपको पढ़ के सुनाना चाहता हूं। यह चेतावनी पहले दे दी गई थी, बावजूद इसके दुर्घटना होती है। और वो चेतावनी क्या है मैं आपको पढ़ के सुनाना चाहता हूं। ये कोई एक्स हैंडल है दोस्तों, Twitter हैंडल है UPSC लाइफपीडिया। ये कहते हैं, one of the aspirant already warned about this on 26 June, but authorities ignored it and we can see what happened. 26 जून को यह चेतावनी दी गई थी और यह चेतावनी हिंदी में दी गई है आपके सामने। उन्होंने क्या कहा दोस्तों? नमस्कार, मैं किशोर सिंह कुशवाहा निवासी करोल बाग तथा राउज आईएएस द्वारा बेसमेंट में परमिशन ना होते हुए भी बिना एनओसी के क्लासरूम संचालित कर रहे हैं, जिसकी लोकेशन ओल्ड राजेंद्र नगर है, करोल बाग, नई दिल्ली, एवं टेस्ट कक्षाएँ संचालित कर रहे हैं, जिससे विद्यार्थियों एवं स्टाफ के जीवन को खतरा बना हुआ है और कोई बड़ी दुर्घटना होने की संभावना है। अतः इस संबंध में संबंधित संस्था को सूचित कर दिया जाए। तो उन्होंने कहा कि इसका पैसा दिल्ली नगर निगम कमिश्नर को जाता है तथा इस प्रकार से एमसीडी में भ्रष्टाचार का एक बड़ा उदाहरण दिखाई देता है। याद कीजिएगा दोस्तों, छात्र ये मांग कर रहे थे कि एमसीडी कमिश्नर यहाँ आए, वो एमसीडी कमिश्नर जिन्हें LG नियुक्त करते हैं, विनय कुमार सक्सेना। कोई जवाबदेही नहीं इनकी। कौन है एमसीडी कमिश्नर, सामने नहीं आएँगे। ये छात्र इसी तरह से प्रदर्शन करते रह जाएँगे। और मैं दावे के साथ कह सकता हूँ दोस्तों, कहते हुए अच्छा नहीं लग रहा है, मगर भविष्य में अगर ऐसी घटना दोहराई जाएगी ना तो मुझे ताज्जुब नहीं होगा। मगर यह दर्द है जो लगातार इन परिवारों को सालता रहेगा। श्रेया यादव जो कि उत्तर प्रदेश से आती हैं, उनके परिवार का दर्द देखिए, ये उनका घर है। ये तस्वीर भी सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है। इस दर्द से उनका परिवार कभी जुदा नहीं हो पाएगा। अभिसार शर्मा को दीजिए इजाजत। नमस्कार।